हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में यूपी जेईई के बारे में बात करेंगे। ये क्या होता है, इसमें इसकी प्रोसेस क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्या होता है, इसके अंतर्गत आने वाले जो भी diploma कोर्सेस हैं वो क्या होते हैं, सबके बारे में हम लोग डिटेल से बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि यूपी जेईई यानी कि उत्तर प्रदेश join entrance examination, अगर हम इससे हिंदी की बात करें इसकी तो उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा होता है, यानी कि उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा। तो यहाँ पर इसके लिए बहुत सारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो इस polytechnic के थ्रू इसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम देते हैं, यानी कि प्रवेश परीक्षा देते हैं जो polytechnic के थ्रू। स्टूडेंट्स हम लोग इसके बारे में बात करेंगे क्या होता है ये। तो सबसे पहले ये देख लिए कि जो polytechnic होता है ये diploma कोर्सेज प्रोवाइड करवाता है। इसके अंतर्गत बहुत सारे diploma कोर्सेस ये प्रोवाइड करवाता है, जैसे आपका engineering diploma, design engineer diploma, D pharma diploma, pharmacy diploma, इस तरह से कई सारे बहुत सारे कह सकते हैं हम लोग ये diploma प्रोवाइड करवाता है, यानी कि एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू। तो सबसे पहली बात यहाँ पर, सबसे ख़ास बात यहाँ ये है कि इसके कई सारे, अब मैंने भी बताया कई सारे diploma प्रोवाइड करवाता है। तो ये इसकी ग्रुप वाइज डिटेल जो है वो मैं अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग जानकारी लेते हैं कि जो इसका ग्रुप ई है ये क्या होता है, इसके अंतर्गत कौन सा कोर्स होता है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, ठीक है, और उसमें जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनकी फ़ीस क्या है, गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस क्या होती है, इसके अंतर्गत कौन सा कोर्स का diploma प्रोवाइड किया जाता है, हमें किसके अंतर्गत सारी जानकारी दी जाती है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर ग्रुप ई आपको ध्यान में रखना है, ग्रुप ई यानी कि वर्ग ई के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर ये आपको ध्यान देना है बच्चों कि जो ग्रुप ई है ये हमारा जो pharmacy से रिलेटेड है, ग्रुप ई pharmacy diploma से रिलेटेड है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि pharmacy kya hota hai, ठीक है। तो जो pharmacy होता है इसके अंतर्गत हमें दो कोर्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं। एक होता है यहाँ पे देखेंगे आप D.Pharma और दूसरा होता है B.pharma।
एक DPharma और दूसरा B.pharma. तो ये फार्मेसी के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे कि इसके यानी इसमें एडमिशन के लिए हमें क्या-क्या प्रोसेस करना चाहिए और इसकी स्कोप क्या है प्राइवेट कॉलेज में या गवर्नमेंट कॉलेज में, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ग्रुप ई जो है ये किस लिए है, यानी कि फार्मेसी के लिए है। हमको अगर इसमें registration करवाना है तो हमें ग्रुप ई में करवाना है। अब यहाँ पर आप लोग समझ रहे होंगे कि जो फार्मेसी है ये दो चीज़ यहाँ पर मैंने अभी बताया कि दो डिग्रियाँ यानी दो diploma प्रोवाइड करवाता है, एक DPharma और दूसरा B.pharma का। तो अभी हम लोग इसके बारे में आगे पूरी डिटेल से बात करेंगे कि D.pharma kya hota hai, DPharma की इसका जो अपना एलिजिबिलिटी है वो क्या है, ठीक है, इसकी इंट्रोडक्शन के बारे में हम बात करेंगे, DPharma के एलिजिबिलिटी के बारे में बात करेंगे, एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कोर्स प्रोसेस के बाद बारे में बात करेंगे, DPharma के सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे, उसके बाद इसके इंस्टीट्यूट के बारे में बात करेंगे और हम फिर लास्ट में इसके स्कोप और जॉब के बारे में बात करेंगे। तो इसके लिए मैं इस, इस सिर्फ DPharma से रिलेटेड एक अलग वीडियो बनाऊंगा, उसमें ये सारी जानकारी आपको मिलेगी। यहाँ पर हम लोग पहले देखते हैं इसके थ्रू इसमें एडमिशन किस प्रकार से लिया जाता है, वो चीज़ हम डिस्कस करते हैं। तो बच्चों, जैसे आप polytechnic के थ्रू diploma कोर्सेज में ग्रुप ई के लिए registration करते हैं, तो ये आपको मैंने बताया अभी फार्मेसी के लिए है। तो इसमें आप देखेंगे ग्रुप ई में दो वर्ग दिए गए हैं, एक होता है ई वन और दूसरा ई टू। दोस्तों जो ये ई वन है ये पीसीबी के लिए, यानी कि physics chemistry biology वाले छात्रों के लिए है। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो 10+2 की है, यानी कि आप ट्वेल्थ एग्ज़ाम पास होने चाहिए, ट्वेल्थ एग्ज़ाम पास होना चाहिए आपको, यानी कि ट्वेल्थ एग्ज़ाम पास होना चाहिए। उसके साथ साथ आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, 50% मार्क्स यानी कि 50% नंबर आपके होने चाहिए। अब इसमें मैंने बत-, मैं आपको बता दूं कि जो ये ई ग्रुप है इसके दो ग्रुप बनाए गए हैं यहाँ पे, एक ई वन और एक ई टू। तो ई वन में क्या है बच्चों, यहाँ पर ई वन में दिया है पीसीबी यानी physics chemistry और biology वाले छात्रों के लिए है, और ई टू ग्रुप जो है ये physics chemistry और मैथ वाले छात्रों के लिए। यहाँ से ये निष्कर्ष निकलता है कि फार्मेसी इंटर में चाहे आपका पीसीबी रहा हो या पीसीएम, या आप मैथ लिए हो या biology, दोनों स्टूडेंट फार्मेसी कर सकते हैं, ठीक है, या चाहे आपका जो भी रहा हो इंटर में, ये मायने नहीं रखता, ठीक। तो पीसीबी भी लिए हैं अगर आप physics chemistry biology, तब भी आप diploma कर सकते हैं फार्मेसी में, और यदि पीसीएम होगा तब भी आप फार्मेसी में diploma कर सकते हैं।
अब हम इसकी एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। तो मैंने अभी बताया कि जो आप ग्रुप ई के लिए इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो है ten plus two with fifty percent marks. Ten plus two with fifty percent marks, आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ठीक, फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो होने ही चाहिए आपके। इसकी, इसमें आपको registration करवाने के लिए आपका इंटर पास होना चाहिए, यानी ट्वेल्थ पास होना चाहिए और फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी होने चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस की। तो देखिए दोस्तों की जो एडमिशन प्रोसेस इसमें होता है वो तीन बेसिस पे होता है। यहाँ पे देखिए, एक होता है मेरिट बेस पे। बहुत से कॉलेजेस ऐसे होते हैं, बहुत से कॉलेजेस ऐसे होते हैं दोस्तों कि वो मेरिट बेस पे एडमिशन लेते हैं, यानी कि मेरिट बेस का मतलब आपकी जो ट्वेल्थ की मार्कशीट होगी उसके बेस पे एडमिशन लेते हैं। कई सारे कॉलेज ऐसे हैं जो एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाते हैं, प्रवेश परीक्षा करवाते हैं। तो इसी प्रकार से जो हम लोग बात कर रहे हैं कि polytechnic की, जो यूपी जे ई ई की बात कर रहे हैं, उसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम ही होता है। इसके थ्रू आप D.Pharma में एडमिशन ले सकते हैं। जो आपका D.Pharma है उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। इसी के थ्रू हम लोग बात करेंगे। हमारा जो मेन पॉइंट है वो यही है एंट्रेंस एग्ज़ाम का, वो भी D.Pharma के लिए। फिर कुछ ऐसे कॉलेजेस होते हैं जो क्या करते हैं, डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं, डायरेक्ट ही ये एडमिशन ले लेते हैं। तो दोस्तों ये आपकी जो ग्रुप ई है इसमें हमें एडमिशन लेना है, यानी कि इसी के लिए हमें registration करवाना है। और जो इसका बेस है, इसका क्या है, जो इसका बेस है वो हम लोग देखेंगे कि वो है अपना, वो अपना है D.Pharma। वो क्या है अपना, हम लोग यहाँ बात करेंगे वो अपना बेस क्या है D.Pharma के लिए। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि D.Pharma के लिए एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा, उसमें स्पेशल D.Pharma के बारे में ही हम लोग बात करेंगे कि इसका इंट्रोडक्शन में आपको बताऊंगा कि D.Pharma होता क्या है, ठीक है, इसमें प्रोसेस क्या होते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, addmission process kya होते हैं, कोर्स प्रोसेस क्या होते हैं, इसका ड्यूरेशन क्या होता है, इन सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे स्पेशली जो कि D.Pharma के लिए है। तो मैं अभी आपको बताता हूँ, ये वीडियो बनाने का ये मकसद है दोस्तों कि जो हमारा polytechnic ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन करवाता है, यूपी जेई entrance examination करवाता है, ये इसकी डेट बहुत पहले आ चुकी थी, लेकिन इस कोरोना महामारी के काल की वजह से इसका एग्ज़ाम अभी नहीं हो पाया। तो कुछ बच्चों ने registration, बहुत सारे बच्चों ने registration इस पर नहीं करवा पाए थे। तो इसकी registration की जो डेट है वो पंद्रह जुलाई तक कर दी गई है। ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। इसकी registration date last date पंद्रह जुलाई तक कर दी कर दी गई है। जो भी स्टूडेंट्स नहीं अभी तक registration करवा पाए हैं वो जल्द से जल्द ये registration करवा लें और अपना जो सपना उनका है D.Pharma करने का, वो अपना सपना पूरा करें। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि इसकी ग्रुप वाइज डिटेल के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसकी ग्रुप वाइज डिटेल क्या है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपके भी डिटेल है ये सारी दी गई हैं। जैसे आप Diploma इंजीनियरिंग से करना चाहते हैं तो इसमें किस सिविल इंजीनियरिंग से करना चाहते हैं कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग से, या और भी बहुत सारी हैं। इसके लिए क्या है आपका कि दसवीं कक्षा में न्यूनतम थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। फिर उसके बाद आता है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए, इसकी अवधि जो है यानी ड्यूरेशन तीन वर्ष का है। कक्षा दसवीं कृषि के साथ न्यूनतम थर्टी फाइव अंक से उत्तीर्ण होना चाहिए। फिर उसके बाद हम लोग जो ये सारी इसके डिटेल है, हम लोग जो बात करते हैं वो ग्रुप ई की बात करते हैं। ये ग्रुप ई है Diploma in Pharmacy, यानी कि फार्मेसी में Diploma. इसकी जो ड्यूरेशन होता है वो दो वर्ष का होता है दोस्तों। और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो इंटरमीडिएट 10+2 जो होती है उसके परीक्षा भौतिकी और रसायन अनिवार्य के साथ गणित या जीव विज्ञान होनी चाहिए, यानी कि भौतिक और रसायन जो physics chemistry है वो तो होनी ही चाहिए, उसके साथ साथ आपका या मैथ हो या बायो हो। तो ये इसके लिए हम लोग खास बात करेंगे। हमारा जो मेन पॉइंट है, मेन टारगेट है, वो यही है। अब हम लोग अभी हमने बताया कि आपको D.Pharma के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा इसके अगले वाले वीडियो में। तो दोस्तों ये जानकारी आपको मुझे आप तक पहुंचाना था, इसलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूँ। इसी प्रकार की और भी जो भी जानकारी होगी उसके लिए जुड़े रहें हमारे YouTube channel Prayag science classes से। धन्यवाद।